लॉरेंस बिशनौई की लाक धमकियों के बाद भी अपने वर्ग कमिट्मेंट्स को काफी जादा सीरिस ले रहे हैं सलमान खान बाब सिद्ध की मर्डर के बाद सलमान खान को लेकर लोगों ने यह कहना शुरू कर दिया था कि उन्हें घर में रहना चाहिए उन्हें फिलाल अ आपकी भी नहीं सुनते हैं जी आपने वर्ग कमिट्मेंट्स के चलते ही सलमान खान ने बिग बॉस 18 के वीकेंट का वार को भी शूट किया और उनका नया प्रोमो जो है वो भी सामने आ चुका है इतनी सारी धमकियों के बावजूद रियालिटी शो बिग बॉस 18 को होस्ट कर रहे हैं सलमान खान और उनका नया प्रोमो जो सामने आया है इसमें वो घरवालों से बात करते नजर आ रहे हैं और इसके साथ ही उनकी गलतिया भी बता रहे हैं शो का ये प्रोमो काफी जादा खबरों में है क्योंकि सलमान खान ने घरवालों से बात करते हुए इंटरि सल्मान खान को बशनौई समाज के सामने माफी मांगनी होगी हाला कि माफी मांगने को लेकर सल्मान खान का तो कोई रियाक्शन सामने नहीं आया लेकिन उनके पिता सलीम खान ने ये साफ कर दिया है कि जब उनके बेटे ने काले हिरन को मारा ही नहीं उसने तो कभी कीडे मोको तक को नहीं मारा, तो आखिर सन्मान कान माफिग क्यों मांगे? और इनी इसब के भीच अब जो नया प्रोमो सामने आया है, उसमें सल्मान खान अपने उपल्लागे लांचन पर भी बात करते नजर आए हैं. लेटिस प्रोमो में सलमान खान घरवालों से बात कर रहे हैं, उनका कहना है कि किसी पर भी इतना बड़ा लांचन लगाया जाए कि उसकी फैमली का क्या होता होगा, उन्हें किस नजर से लोग देखते होंगे कि आपका बेटा क्या क्या कर रहा है, घरवाले बोलते हैं कि महिल अबिनाश को सपोर्ट करते नजर आए जब लोगों ने उन्हें इस बात को लेकर इलिमिनेट कर दिया कि महिलाएं उनके साथ सुरक्षित नहीं है, और इसी बात को लेकर सलमान खान ने सभी घरवालों को जम का लतार लगाई और ये भी कहा कि आप किसी के करेक्टर पर आप सिर्फ भगवानों से बात कर सकते हो आप तो विद्वान लोग हो बाकि सब बेवकूफ है और आप मुझे भी बेवकूफ समझते हो सलमान खान घरवालों से पूछते हैं कि इनके प्रोफेशन के बारे में किसी को कुछ समझ में आ रहा है जिसको आ रहा है वो हाथ उठा ले विडियो में कोई भी घरवाला हाथ उठाता नजर नहीं आया और ऐसा ही देखने को मिला जब सलमान खान वीकेंट का वार पर लोगों की क्लास लगाते नजर आए और कही न कहीं इंटरेटली वो अपने बारे में भी बाते करते नजर आए हैं कि भारी दुनिया में उन्ने लेकर लोगों ने न जाने क्या-क्या खा है लगिन असके बावजूद उन्हों ने इन बातों पर रियाक्शिन नहीं दिया लेकिन वो जानते है जब उनके बेट क के बारे में कोई गलत बाते करता है अगर आपने फिल्मी बीट को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए आप हमारा ये वीडियो फेस्बुक पेश पर देख रहे हैं तो उसे भी लाइक केजिए बॉलिवुड टीवी से जोड़ी तमाम खबरों के लिए आप द